नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RKJ civil pathshala YouTube channel पर। दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं प्रधानमंत्री narendra_modi की Brunei visit के बारे में। अभी हाल फिलहाल में देखा जाए प्रधानमंत्री की तरफ से बायलैटरल तौर से ये पहली विजिट करी जाती है। हालांकि इसके पहले प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ऑलरेडी से वहाँ जा चुके हैं, लेकिन वहाँ पर किसी चीज़ का आयोजन हो रहा था, किसी समिट का आयोजन हो रहा था, तब वो मनमोहन सिंह वहाँ गए थे। ऐसे बायलैटरल रिलेशनशिप स्थापित करने के हिसाब से प्रधानमंत्री narendra_modi की ये पहली विजिट है। Brunei स्ट्रेटजिक लोकेशन के हिसाब से काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि ये South_China_Sea में लोकेटेड है। इंडियन ओशियन में, पैसिफिक ओशियन में, दोनों बीचों बीच में ये पड़ता है। बहुत सारी एशियन कंट्रीज से ये घिरा हुआ है, जैसे कि Vietnam, Thailand, Cambodia, Malaysia, Indonesia, Philippines से ये घिरा हुआ है। और सबसे बड़ी बात यह है, South_China_Sea में जल की स्थिति को लेकर के हमेशा से कहना चाहिए इसका भी चाइना के साथ में विवाद रहा है, क्योंकि यहाँ के जो जल संसाधन हैं, यहाँ पर तेल के जो संसाधन मौजूद हैं, उसके ऊपर अधिकार जमाना चाहता है चाइना, इसलिए भी इसके साथ में डिस्प्यूट उसका चलते रहता है। ये बात अलग है कि Brunei ने कभी भी इस चीज़ को उतने मोटे तौर पर कहना चाहिए उजागर नहीं किया है। तो Prime Minister narendra_modi ने Wednesday के दिन, मतलब 4 सितंबर की बात यह है, ये बात कही है कि भारत हमेशा से ही development को सपोर्ट करते आ रहा है। expansionism, विस्तारवादी की जो नीति है जो कि चाइना करता है, जैसे सीमा के अंदर घुस जाना, समुद्री एरिया को अपने एरिया बता देना, इस प्रकार से विस्तारवादी नीति हमेशा से चाइना अपनाते आ रहा है। तिब्बत को हड़प लेना, इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश को अपना बता देना, इस प्रकार से ये चाइना की नीति रही है। तो ये बात कही गई है सुल्तान ऑफ Brunei के साथ में प्रधानमंत्री narendra_modi के द्वारा। तो ये एक साउथ ईस्ट एशियन नेशन है जो कि, अ, South_China_Sea के ऊपर अपना क्लेम करता है और चाइना भी अपना क्लेम करता है, इसलिए दोनों के बीच में long standing and non confrontational approach हमको देखने को मिलती है मैरीटाइम डिस्प्यूट में। प्रधानमंत्री narendra_modi ने एक चीज़ और कहा था कि ये जो समुद्री सीमा का विवाद चल रहा है ना, इसको इंटरनेशनल कानून के माध्यम से आप निपटारा करिए। जैसे इंटरनेशनल कानून कौन सा है, अनक्लोज का है, United Nation Convention on Law of the Sea का कानून है, इसके हिसाब से इसका निपटारा करना होगा।
एंड हम एग्री करते हैं कि जो कोड ऑफ कंडक्ट है should be finalise in this region. We support the policy of development and not expansionism, ऐसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कहना है। तो इंडिया का जो स्टेटमेंट आया है अभी हाल फिलहाल में देखा जाए, ऐसे समय में आया है जब हम देख रहे हैं फिलीपींस एंड चाइना के बीच में विवाद चल रहा है, ठीक है, South China Sea के क्लेम को लेकर के, क्योंकि ये वाला जो एरिया है ना, यहाँ पर ऑयल संसाधन मौजूद है, तेल संसाधन मौजूद है। अब आगे देखा जाए तो दोनों देशों के बीच में जो कमिटमेंट हमको देखने को मिल रहा है, इससे पता चलता है कि दोनों जो देश हैं प्रमोट करना चाहते हैं पीस को, स्टेबिलिटी को, मैरीटाइम सेफ्टी एंड सिक्योरिटी, साथ ही साथ रिस्पेक्ट करते हैं फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को, over flight and unimpeded lawful commerce consistent with international law, particularly 1982 का जो अनक्लोज कानून है उसको फॉलो करने की बात दोनों देश करते हैं। इनका कहना है कि जितनी भी पार्टीज़ के बीच में विवाद चल रहा है समुद्री सीमा को लेकर के, 1982 का जो कानून है अनक्लोज का, उसके हिसाब से आपको निपटारा करना होगा। तो हाल फिलहाल में देखा जाए साउथ ईस्ट एशियन जो कंट्री है Brunei, चाइना के साथ में इसका विवाद चल रहा है कॉन्टिनेंटल शेल्फ को लेकर के, टेरिटोरियल वाटर्स को लेकर के, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को लेकर के। हालांकि फिलीपींस, मलेशिया, वियतनाम की तरह उतना ज़्यादा आवाज़ नहीं उठा पाता है Brunei, क्योंकि इसका रीज़न ये है इसके पास में जो हाइड्रोकार्बन रिजर्व है ना वो डिक्लाइन होते जा रहे हैं। एंड अब वो जो चाहता है कि तेल तो हमारे पास में बचा ही नहीं है, तो अब क्या करेंगे, अब हल्ला करके हमारी इकोनॉमी को चलाना है तो दूसरे देशों के साथ में हमको रिलेशन बेहतर करना पड़ेगा। इसके अलावा दोनों देशों ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है जो कि स्पेस रिलेटेड cooperation को बढ़ावा देता है। जैसे इसरो Brunei में काम कर रहा है, इसरो बहुत महत्वपूर्ण जानकारी देता है Brunei को, मौसम संबंधी जानकारी, ठीक है, कि कोई प्राकृतिक आपदा आ रही है, बारिश होगी, क्या होगा, तो इन सब की जानकारी इसरो देता है। इसरो ट्रैकिंग करता है, मॉनिटरिंग करता है Indian satellite and satellite launch vehicle को, जो कि लॉन्च किए जाते हैं ईस्टवर्ड से। सेक्रेटरी मतलब east of Indians ministry of external affair Jaideep Muzaffar ने पिछली बार ये बात कहा था। अब वहीं यदि हम बात करें जो स्पेस डॉक्यूमेंट है, ठीक है, एक एमयू है जो कि दोनों साइड ने साइन किए थे मोदी की विजिट के दौरान में, which took place at a time when he was originally scheduled to attend the BIMSTEC summit in Thailand.
इसके अलावा यदि देखा जाए स्पेस के अलावा इंडिया एंड Brunei ने बहुत सारे मुद्दों के ऊपर चर्चा किया है, जैसे कि कैसे करके हम defence, connectivity, trade, investment, energy, health, pharmaceutical and tourism के ऊपर फोकस कर सकें। कुल मिलाकर के देखा जाए जो मैरीटाइम cooperation है इसको बढ़ावा दिया जाएगा, ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाए जाएंगे, जॉइंट एक्सरसाइज कंडक्ट कराई जाएगी and visit of naval and coast guard ships ये आने वाले समय में हम देखने वाले हैं। तो जो साल 2024 रहा है ये चवालीसवें नंबर का बायलैटरल रिलेशन रहा है कहना चाहिए बिटवीन इंडिया एंड Brunei के बीच में। तो 40 साल कहना चाहिए हो चुके हैं बायलैटरल रिलेशन के। वहीं इंडो और ब्रुनोइनियन बायलैटरल ट्रेड की बात करें तो एक सौ पंचानवे मिलियन डॉलर रहा था 2023 तक। And there are about चौदह हज़ार Indian living in Brunei as per the Ministry of External Affair. बहुत सारे लोग वहाँ पर रहते भी हैं। मोदी पहले इंडियन Prime Minister हैं जिन्होंने बायलैटरल विजिट करी है Brunei की, ठीक है। एंड वहीं यदि हम बात करें Bolkiah, who has ruled his country for at least सत्तावन years, made two state visit to India. उस समय में Brunei में जो शासक हुआ करते थे बोलका, उन्होंने सत्तावन साल वहाँ राज किया था। इन्होंने इंडिया की विजिट करी थी उन्नीस सौ बयानवे में एंड सन 2008 में। वहीं देखा जाए जो कहना चाहिए चाइना है ना, चाइना एंड Brunei के बीच में ट्रेड का रिलेशन काफ़ी मजबूत हमको देखने को मिला है, क्योंकि इंडिया तो मिलियन में ही ट्रेड कर पा रहा है, लेकिन जो चाइना है वो दो दशमलव छः बिलियन डॉलर का ट्रेड कर चुका है Brunei एंड चाइना के बीच में रिलेशनशिप इतनी ज़्यादा है। साथ ही साथ Belt and Road Initiative project Brunei में चल रहा है। इस प्रकार से देखा जाए चाइना Brunei का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर माना जाता है, फॉरेन इन्वेस्टर माना जाता है। कहाँ कहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की विजिट हमको देखने को मिली थी सन 2013 में। उस समय में आसियान इंडिया समिट का आयोजन किया गया था, इसलिए प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह वहाँ पर गए थे।